हम भारत का इतिहास उठाते हैं तो जब जब आक्रमण हुआ तो दशनामी अखाड़ा के सन्यासियों ने लगातार उनके साथ संघर्ष किया। औरंगजेब ने जब 1670 में काशी के ऊपर आक्रमण किया, काशी के मंदिर को तोड़ने के लिए आक्रमण किया, तो उस समय निर्वाणी अखाड़े के सन्यासियों ने लगातार संघर्ष किया। यद्यपि वो बहुत सफल नहीं हो पाए, लेकिन उन्होंने औरंगजेब की सेना को कड़ी टक्कर दी। इसी प्रकार जब जोधपुर के रास्ते मुगल आक्रांताओं ने देश के ऊपर आक्रमण किया, कर वसूलना शुरू किया, तो उस समय अटल अखाड़े के सन्यासियों ने लगातार उनके साथ संघर्ष किया और संघर्ष ही नहीं किया, विदेशी आक्रांताओं को परास्त किया, उनको मार मार कर देश के बाहर भगाया। इसी प्रकार जब हम देखते हैं सन सत्रह सौ इक्यावन में जब अफगानी अहमद खान ने आक्रमण किया तो नागा सन्यासियों ने गुरिल्ला युद्ध की पद्धति से, छापामार पद्धति से उनसे लगातार संघर्ष किया और अहमद खां को भगोड़ा के रूप में भागना पड़ा। जब 1750 में अहमद शाह अब्दाली ने दिल्ली में आक्रमण किया, दिल्ली को जीतकर वो मथुरा पहुंचा, मथुरा से वो वृंदावन पहुंचा, वहां से 12 करोड़ रुपए की संपत्ति उसने लूटी। उसके बाद जब वो वृंदावन से गोकुल की ओर जा रहा था तो गोकुल की ओर बढ़ते हुए उसका मुकाबला 4000 नागा सन्यासियों ने किया था और 4000 में से 2000 नागा सन्यासियों ने अपना बलिदान दे दिया, लेकिन 2000 सन्यासियों के बलिदान से उस अहमद शाह अब्दाली जो विजेता के रूप में दिल्ली से मथुरा पहुंच चुका था, मथुरा से वृंदावन पहुंच चुका था, उसको वहां से उल्टे पैर भागना पड़ा। वो गोकुल के ऊपर कब्जा नहीं कर पाया। ये सब सन्यासियों का संघर्ष था, सन्यासियों का बलिदान था।